माँ, जल्दी से खाना दो ना, बहुत भूख लग रही है। हाँ गोलू बेटा, दस मिनट रुको, पहले लड्डू गोपाल को भोग लगा दूं, उसके बाद खाना। माँ, तुम तो हमेशा पहले कान्हा जी को ही भोग लगाती हो। हाँ बेटा, क्योंकि वो कान्हा जी हैं जगत पालनहारी, और आज उन्हीं की बदौलत हमें ये खाना मिल रहा है। अगर हम उन्हें पहले नहीं देंगे तो वो हमसे नाराज हो जाएंगे।
रानी अपने छोटे से घर में अपने पति और बेटे के साथ रहा करती थी। रानी का पति मेहनत मजदूरी करके अपना गुजर बसर कर रहा था। भले ही रानी गरीब थी, पर वो अपने पति और बच्चे के साथ बहुत खुश थी और रानी कान्हा जी की बहुत बड़ी भक्त थी। ऐसे ही एक दिन रानी का पति दिवाकर मजदूरी कर रहा होता है, पर तभी एक ईंट ऊपर से उसके सिर पर गिर जाती है। आ! अरे क्या हुआ भाई, तुम्हारे सिर से इतना खून कैसे आ रहा है? आ, कुछ नहीं भाई, मैं यहाँ नीचे मसाला बना रहा था और एक ईंट मेरे सिर पर गिर गई। अरे दिवाकर भाई, तुम्हारे सिर से तो बहुत खून आ रहा है, चलो मालिक से कहकर तुम्हें डॉक्टर के पास ले चलते हैं। अब वहां के सारे मजदूर मिलकर दिवाकर को मालिक के पास ले जाते हैं और मालिक से कहते हैं, सेठ जी, काम के दौरान दिवाकर भैया को चोट लग गई है, अब आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप इनका इलाज कराएं, इन्हें जल्दी से किसी डॉक्टर के पास ले चलिए। अरे मेरे पास तुम जैसे मजदूरों के लिए इतना पैसा नहीं है कि तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर जाऊं, और इतनी भी चोट नहीं लगी है, बस एक ईंट ही तो सिर पर गिरी है, हल्की सी चोट लगी है। अगर इन मजदूरों की बात में रहना है तो अपना हिसाब कराओ और जा, जाओ यहां से। नहीं मालिक, मुझे काम पर से मत निकालो, मेरे घर में बीवी बच्चे हैं, मैं अपना इलाज खुद करवा लूंगा। पर दिवाकर भैया, तुम्हारे सिर में काफी चोट लगी है, अरे टांके लगवाने पड़ेंगे। अरे तुम इसको क्यों इसकी वकालत कर रहे हो? जब इसे कोई दिक्कत नहीं है तो तुम क्यों अपनी टांग अड़ा रहे हो? अगर तुम्हें इतनी ज्यादा दिक्कत हो रही है तो कल से तुम भी काम पर आना बंद कर देना। और दिवाकर, ये लो अपने पैसे और घर जाओ, जब ठीक हो जाए तो वापस आ जाना। नौकरी जाने के डर से सभी मजदूर शांत हो जाते हैं और दिवाकर को डॉक्टर के पास ले जाते हैं। कुछ देर बाद दिवाकर पट्टी करवाकर घर जाता है। दिवाकर के सिर में पट्टी देखकर गोलू और रानी काफी घबरा जाते हैं।
<laughs> पापा, आपको क्या हुआ? आपकी इतनी चोट कैसे लग गई? बताइए ना दिवाकर जी, ये चोट आपको कैसे लगी? आप ठीक तो है ना? चोट ज्यादा गहरी तो नहीं है?
आह, अरे कुछ नहीं, आह, कुछ नहीं हुआ, बस हल्की सी चोट लगी है। डॉक्टर ने पट्टी कर दी है और मालिक ने पैसे भी दिए हैं। मालिक ने बोला है जब चोट ठीक हो जाए तो मैं दोबारा से काम पर जा सकता हूँ। और डॉक्टर ने भी कहा है कि तीन चार दिन ये ये तीन चार दिन में चोट ठीक हो जाएगी।
हे कान्हा जी, तेरा लाख लाख शुक्र है, मेरे पति बिल्कुल सही सलामत हैं।
हाँ रानी, ये सब कुछ कान्हा जी की ही वजह से हुआ है। ये तुम्हारी सच्ची श्रद्धा और हर साल जन्माष्टमी में निर्जला व्रत रखने का फल मिला है हमें।
अच्छा सुनिए ना, कुछ दिन बाद जन्माष्टमी आ रही है, मैं सोच रही थी क्यों ना हर साल की तरह इस साल भी गोलू को कान्हा बनाया जाए।
हाँ हाँ, क्यों नहीं।
अच्छा आप आराम कर लीजिए, जब तक आप ठीक नहीं हो जाते आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है।
रानी अपने पति की चोट देखकर घबरा जाती है, पर जब दिवाकर उसे आश्वासन दिलाता है कि वो बिल्कुल ठीक है तो वो शांत हो जाती है। अब इसी तरह से एक हफ्ता बीत जाता है, पर दिवाकर के सिर की चोट ठीक नहीं होती और ना ही उसके सिर का दर्द खत्म होता है। तो वहीं दूसरी ओर जन्माष्टमी का भारी मेला लगता है।
माँ कुछ पैसे दो ना, मुझे भी मेले में जाना है, झूले पर झूलना है। गोलू बेटा, अभी पापा का काम नहीं चल रहा, हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं, बात को समझो। तुम फिर कभी मेला चले जाना, वैसे भी तुम हर साल तो जाते ही हो ना।
अपनी माँ की बात सुनकर गोलू नाराज हो जाता है। तो वहीं दूसरी ओर रानी दिवाकर के साथ डॉक्टर के पास जाती है, जहां डॉक्टर दिवाकर का एम आर आई कराती है, जिसमें रानी की सारी जमा पूंजी खत्म हो जाती है।
दिवाकर जी, सारे पैसे खर्च हो चुके हैं, पर अब तक आपका सर ठीक नहीं हुआ। पता नहीं रिपोर्ट में क्या निकलेगा, और कुछ दिन बाद जन्माष्टमी भी है। इस बार हमारा बेटा एक दिन भी मेले में नहीं गया, और अगर इस साल मैंने उसे कान्हा नहीं बनाया तो वो बहुत दुखी हो जाएगा।
रानी, तुम चिंता मत करो, रिपोर्ट में कुछ नहीं निकलेगा। और घर की आर्थिक स्थिति देखकर मैं सोच रहा हूं कि मैं कल से दोबारा नौकरी पर चला जाऊं।
ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? आपने सुना नहीं, डॉक्टर ने आपको साफ साफ मना किया है कहीं जाने से।
रानी, डॉक्टर तो कुछ भी कहते हैं, वैसे भी तीन चार दिन बाद जन्माष्टमी है, हम जन्माष्टमी कैसे मनाएंगे बिना पैसों के। इतना बोलकर दिवाकर फिर से मजदूरी के लिए निकल जाता है, पर सेठ उसे काम से निकाल देता है, जिस वजह से अब दिवाकर के पास कोई रोजगार नहीं था। देखते ही देखते जन्माष्टमी का दिन आ जाता है और उस दिन उनके घर में ना तो अन्न का एक दाना होता है और ना ही एक फूटी कौड़ी।
हे कान्हा जी, आखिर मुझसे ऐसी कौन सी गलती हो गई जो आप मुझे ऐसी सजा दे रहे हैं? आज जन्माष्टमी है, मैंने निर्जला व्रत रखा है, पर आपको भोग लगाने के लिए मेरे पास शक्कर तक नहीं है। आज मेरा बेटा हर साल जन्माष्टमी में कान्हा बनता था, पर आज वो फटे कपड़ों में है। हे कान्हा जी, मुझ पर थोड़ा रहम खाओ। आज मुझे अपने पति को डॉक्टर के पास ले जाना था, पर मेरे पास इतने भी पैसे नहीं है कि मैं उन्हें डॉक्टर के पास ले जा सकूं और उनकी रिपोर्ट लेकर आ सकूं। माँ, तुम रो क्यों रही हो? तुम तो कहती थी कि कान्हा जी मेरे बड़े भाई हैं। अगर वो मेरे बड़े भाई हैं तो वो हमारी मदद जरूर करेंगे। और माँ, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे कान्हा भी नहीं बनना, तुम बस रो मत।
हाँ रानी, तुम रोकर हार मान रही हो, ये तो बस भगवान हमारी परीक्षा ले रहा है। ऐसे समय में हमें हिम्मत नहीं हारनी, बल्कि हिम्मत से काम लेना होगा। पति और बेटे का साथ पाकर रानी को हिम्मत मिलती है और वो फैसला करती है कि जब तक उसका पति ठीक नहीं हो जाता वो काम करेगी। और रानी भूखी प्यासी काम की तलाश में निकल जाती है।
बहन जी, क्या आप मुझे कोई काम दे सकती हैं? मुझे झाड़ू पोंछा खाना बनाना सब आता है। आप काम के बदले मुझे आज बस दो वक्त का खाना दे देना। घर पर मेरे पति बेटा भूखे हैं। आज जन्माष्टमी का दिन है, मुझे अपने कान्हा जी को भोग लगाना है। कृपया मेरी मदद कर दो, मुझे कोई काम दे दो। सच में तुम्हें पैसे नहीं चाहिए, बस दो वक्त का खाना चाहिए? हाँ बहन, भले ही तुम मुझे पैसे मत देना, पर दो वक्त का खाना दे दो। आज जन्माष्टमी है, मेरे कान्हा जी को भोग नहीं लगा है, मुझे उन्हें भोग लगाना है और अपने परिवार के साथ जन्माष्टमी मनानी है। प्लीज मेरी थोड़ी मदद कर दो। अच्छा ठीक है ठीक है, अंदर आ जाओ, मैं तुम्हें काम बता देती हूँ। अगर तुम शाम तक सारा काम खत्म कर दोगी तो मैं तुम्हें कुछ पैसे और खाने को दे दूंगी।
बड़ी विनती करने पर रानी को काम मिल जाता है और वो भूखी प्यासी घर के कामों में लग जाती है। पर घर में जन्माष्टमी का इतना ज्यादा काम होता है कि वो उन्हें खत्म नहीं कर पाती और रसोई में बेहोश हो जाती है। पर जब रानी की आंख खुलती है तो वो देखती है कि घर का सारा काम हो चुका है।
रसोई का सारा काम अपने आप कैसे हो गया? जहां तक मुझे याद है, मैंने तो रसोई के किसी भी काम को शुरू भी नहीं किया था। हे कान्हा जी, मैं जानती हूँ आपने ही मेरी मदद की है। आपने साबित कर दिया कि आप अपने भक्तों को कभी निराश नहीं होने देते। अरे वाह, तुमने तो कमाल कर दिया। मैंने तो सोचा भी नहीं था कि तुमने इतनी जल्दी सारा काम खत्म भी कर लिया। तुमने तो मेरा दिल खुश कर दिया। कुछ ही देर में सारे मेहमान आते होंगे। अब हमारी जन्माष्टमी बहुत अच्छे से मनेगी। मैं तो कहती हूँ तुम अपने पति और बेटे को भी यहीं ले आओ। तुम आज जन्माष्टमी हमारे साथ मनाना। मैं तुम्हारे काम से बहुत खुश हुई हूँ। क्या मालकिन, आपके साथ जन्माष्टमी? आप तो मुझे जानती भी नहीं है। पता है बहन, पर तुम्हारी ईमानदारी और तुम्हारे काम ने मुझे इतना प्रभावित किया है कि मुझे तुम पर अब पूरा विश्वास हो चुका है। आपसे तुम यही काम करना। वैसे नाम क्या बताया तुमने? जी रानी। अच्छा रानी, ये लो पैसे और तुम्हारा भोग का सामान। अब जल्दी से घर जाओ और अपने कान्हा जी को भोग लगाओ और अपने परिवार के साथ यहाँ आओ। जन्माष्टमी का उत्सव शुरू ही होने वाला है।
अपनी मालकिन के कहने पर रानी खाना लेकर घर जाती है, जहां वो सबसे पहले कान्हा जी को भोग लगाती है और अपने परिवार के साथ अपनी मालकिन के घर आती है, जहां सभी लोग मिलकर जन्माष्टमी मनाते हैं और दही हांडी फोड़ते हैं। और तभी दिवाकर का डॉक्टर वहां पहुंचता है। दिवाकर के डॉक्टर को देख रानी हैरान हो जाती है और डॉक्टर से कहती है,
डॉक्टर साहब आप यहाँ?
अरे रानी, तुम यहाँ मेरे घर पर? इसका मतलब मेरी बीवी जिस महिला के बारे में बता रही थी वो तुम हो। वैसे रानी, तुम रिपोर्ट लेने क्यों नहीं आई? तुम्हारे पति की रिपोर्ट बिल्कुल नॉर्मल है, बस जख्म गहरा है इसलिए उसे भरने में समय लग रहा है।
क्या दिवाकर जी बिल्कुल ठीक है? दिवाकर जी सुना आपने, आपकी रिपोर्ट नॉर्मल आई है। ये सब कुछ कान्हा जी की ही बदौलत हुआ है।
इतना बोलकर रानी कान्हा जी के पास जाती है और उनकी पूजा करके अपना व्रत खोलती है और इस तरह से एक गरीब परिवार का जन्माष्टमी का त्योहार पूरा होता है।